हेलो गैस कैसे हैं आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरा एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि टेक्श पार्क गो फोन में आप लोग वोलियूम को जो है कैसे volume को adjust कर सकते हो guys देख सकते जैसे मैं कर रहा हूँ तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को last तक देखिए और अगर वीडियो पसान आए वीडियो को like कर दीजिए और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजिए तो चलिए guys वीडियो को start करते है without volume button volume को manage करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने phone के settings में जाना है settings में जाने के बाद आपको यहाँ पर से थोड़ा नीचे scroll down करना है थोड़ा नीचे scroll down करते ही आपको यहाँ पर एक option देखने को मिलेगा गए special function का तो special function के option पे click कर दीजिए click करने के बाद यहाँ पर से आपको नीचे scroll down करना है last में एक option मिलेगा accessibility का तो इस accessibility के option पे click कर दीजिए click करने के बाद यहाँ पर जो पहला वाला option हैगा इस accessibility menu का इस पे click करेंगे click करने के बाद यहाँ पर एक accessibility menu shortcut का option आएगा तो इसको हमें on करना होगा on करने के लिए हम इस पर click करेंगे click करते ही allow का option आगा allow पर click करेंगे got it का option आगा got it पर click कर देंगे ऐसा करती है जो option है वो on हो जाएगा on होने के बाद यहापर देख सकते है एक आपको side में shortcut button देखने को मिलेगा यह वाला तो इस shortcut button पर click कर दीजिए click करने के बाद volume down and आपका option आगे देख सकते है आपर सब लोग volume को down कर सकते हो और इस पर click करके volume को आप कर सकते हो without इस power मतलब volume button पर click किए देख सकते कहीं से भी आप लोग volume को कम ज्यादा कर सकते हो तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने techno spark go phone में volume को increase or decrease कर सकते हो गाइस without volume button पर click किए तो कैसा लगा आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसान आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजिए मिलते कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइ बाइ